Grammar का पहला लेस्टन है Parts of Speech. कुशिश करते हैं कि Parts of Speech को आपको बहुत ही सिंपल तरीक से समझाया जाएं और आपके तमाम कॉंसेप्ट्स हिलियर हो जाएं. Parts of Speech की मुख्तलिफ एक साम हैं जैसे Noun, Pronoun, Adjective, Verb, Adverb, Preposition, Conjunction, Interjection. हम सबसे पहले Noun के बारे में बात करते हैं कि Noun क्या है? Noun की कितने एक साम होती है? Noun is actually a naming word. मतलब हमारे इर्द के इर्द, जो कुछ भी है उसको नाम देना जैसे Persons, Persons like Boy, Girl, Mother, Father, etc. और कोई भी जानवर, जानवर मेन हमारे इर्द के एनिमल्स, जंगल के अनिवल्स, कैट, टॉक, लाइन, etc. प्लेसिस और जगाहों के नाम, जैसे स्कूल के नाम, बिल्डिंग के नेम, कंट्री नेम, चीजों के नाम, चीजों के नाम, तिंक्स के नाम जैसे प्लेट, कार, बैग, की, etc. नाउन को मुख्तलिफ टाइप्स में डिवाइट किया गया है, जिसको मैं सिंपल तरीके से अपनी अगली वीडियो में डिसकूस करूँगी, अभी मैं यहाँ इस वीडियो को खतम करती हूँ, देखने के लिए, ठैंक्स, फिर अगली वीडियो के साथ दुपारा में देखने,